जय हिंद दोस्तों। तो आइए दोस्तों, आप सभी का फिर से एक नए वीडियो पर स्वागत है। चलिए दोस्तों, अगर आप लोगों का भी सपना है कि बोर्ड एग्जाम 2023 में गणित के पेपर में 90 प्लस नंबर आए तो आप लोग इस वीडियो को मिस नहीं करिएगा, क्योंकि ये वीडियो केवल आप लोगों के लिए है। अगर आप भी class 10th में हैं और गणित से डरते हैं कि पेपर में किस तरह का क्वेश्चन आएगा, तो अब आप लोगों को घबराना नहीं है, क्योंकि हम वही क्वेश्चन लेकर आए हैं जो आपके बोर्ड एग्जाम 2023 में पूछा जाता है और उस पर आधारित सारा क्वेश्चन आज हम आप लोगों को करवाएंगे। तो दोस्तों, अगर आप सपना देख रहे हैं तो सपना को साकार करने के लिए अभी से लग जाइए और कोई बड़ा क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में नहीं रहेगा। और साथ ही साथ बता दें कि आप लोगों के पास दो गुना विकल्प है, 100 क्वेश्चन रहेगा, 100 क्वेश्चन रहेगा ऑब्जेक्टिव, और इसमें से केवल 85 बनाना है। तो बताइए कौन नहीं बनाना चाहेगा, कौन नहीं बना सकता है? ऐसे सारे स्टूडेंट हैं जो चाहते हैं कि मैथ में 90 प्लस आए, लेकिन वे लोग बेवजह वीडियो को नहीं देखते हैं, घबरा जाते हैं। दोस्तों, हम वही बतलाते हैं जो आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट हो। चलिए, इससे पहले का सारा क्वेश्चन आप लोग सोच रहे होंगे कि कहाँ है, तो पहला वीडियो हम बना चुके हैं, 1 से लेकर 10 क्वेश्चन करा दिए हैं। आज हम आप लोगों को 11 से बनाएंगे, क्योंकि वीडियो लंबा हो जाता है, इसलिए छोटा छोटा करके आप लोगों को बता रहे हैं ताकि समझने में कहीं पर भी प्रॉब्लम ना हो। चलिए, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, एक एक क्वेश्चन को सॉल्व करके बताएंगे। तो चलिए, 11 नंबर क्वेश्चन है कि यदि अल्फा बीटा द्विघात बहुपद a plus b x plus c x square के शून्य हो तो अल्फा प्लस बीटा का मान क्या होगा। अगर पहला वीडियो देखे हैं तो उसमें इस तरह का क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। तो सबसे पहले इसको पहले आप सही ढंग से लिख लीजिए, क्यों? क्योंकि ये उल्टा दिया गया है। पहले स्क्वायर वाला लिखिए, सी एक्स स्क्वायर, फिर एक्स वाला बी एक्स प्लस ए, ये हमारा एक क्या हो गया, समीकरण बन गया द्विघात बहुपद। अब हमसे बोला है अल्फा प्लस बीटा। आप जानते हैं कि अल्फा प्लस बीटा का फॉर्मूला होता है माइनस बी बाय ए। नहीं पढ़े हैं तो जान लीजिए आपके बुक में दिया हुआ है, ठीक है, एनसीईआरटी बुक में। तो अब देखिए, अल्फा प्लस बीटा बराबर minus b by a, minus b का मान कितना है, तो जो x का गुणांक होता है वही हमारा b होता है, ठीक है। और a किसको बोलते हैं, a किसको बोलते हैं, जो एक्स स्क्वायर का गुणांक होता है, तो c। अब यहां से देखिए माइनस बी बाय सी आपका क्या हो गया, राइट आंसर हो गया। तो माइनस बी बाय सी कहाँ है, ऑप्शन नंबर ए में। एक एक क्वेश्चन को बताएंगे इस तरह से अलग अंदाज में कि आप लोग कभी भूल ना पाए एग्जाम तक, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन रहेगा आपके सामने 12 नंबर। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा ताकि आने वाले सभी वीडियो और साथ ही साथ एग्जाम से संबंधित सभी जानकारी आप लोगों को मिलता रहे। चलिए अगला है कि यदि त्रिघात बहुपद two x cube plus three x square minus five x minus दो के शून्य अल्फा बीटा एंड गामा हो तो अल्फा बीटा गामा का मान क्या होगा। दोस्तों ये त्रिघात बहुपद का जो है ये फॉर्मूला होता है, अल्फा बीटा एंड गामा बराबर होता है माइनस डी बाय क्या होता है, माइनस डी बाय सी होता है, ठीक है। ये आप लोग याद कर लीजिएगा। अगर आप लोग के पास बुक है तो एनसीईआरटी बुक निकालिएगा, उसमें द्विघात बहुपद निकालिएगा चैप्टर, उसमें आपको ये मिल जाएगा, ठीक है। चलिए अब डी किसको बोलेंगे, तो ए बी सी डी, बस यहीं से लीजिए। तो माइनस एन डी का मान कितना है, माइनस दो, और सी किसको बोलेंगे, तो एक्स का गुणांक है उसको माइनस पांच, ठीक है, माइनस डी, सॉरी एक मिनट, यहां पर कहीं माइनस डी बाई ए होता है, ठीक है, यहाँ पर minus D by A mistake हो गया, फॉर्मूला है, फॉर्मूला गलत लिखिएगा तो गलत हो जाएगा। ए का मान कितना है दोस्तों, तो दो है, ठीक है, दो। चलिए माइनस माइनस प्लस दो बट्टा दो काट लीजिए, कितना हो गया एक। ऑप्शन नंबर बी आपका होगा राइट आंसर। यहां पर जरूरी है ये फॉर्मूला, फॉर्मूला याद कर लीजिए, क्वेश्चन बन गया। चलिए आगे बढ़ते हैं तेरह नंबर की ओर। दोस्तों तेरह नंबर क्वेश्चन है। क्वेश्चन बताने से पहले एक बार फिर से बता दें कि अगर आप class 10th में हैं और आप लोग गणित से डरते हैं और आप लोग चाहते हैं कि गणित में 90 प्लस नंबर आए, और साथ ही साथ अगर ये सोच रहे हैं कि क्वेश्चन कैसा आता है, किस तरह का आता है, तो देख लीजिए ये आप ही का क्वेश्चन है, आप लोगों के लिए है। ये सारा क्वेश्चन तैयार कर लीजिए। अगर ये क्वेश्चन आप लोगों से बन जाता है ना तो आप सौ में सौ लाइएगा, आप सौ में सौ लाइएगा, 90 प्लस छोड़ दीजिए, सौ में सौ लाइएगा, ठीक है। चलिए सारा क्वेश्चन एक बार बना लेते हैं, फिर बात करेंगे बाद में। बोला यदि पी एक्स बराबर Q x into G x और पी एक्स का घात कितना है, चार है, जी एक्स का घात दो है, बोला है पी एक्स बट्टा जी एक्स का घात क्या होगा, सारा चीज दिया हुआ है, लिख लीजिए। पी एक्स का घात कितना है, चार, सारा चीज घात में ही दिया हुआ है। जी एक्स का घात कितना है, दो, काट लीजिए ना, दो दूनी चार, जो ये निकला किसमें निकला, घात में निकला, ऐसा नहीं कि पावर में एक कर देना है। क्यों, यहां पर हमको घात पहले से ही बोल दिया है कि जो पी एक्स का घात है वो चार है एंड जी एक्स का घात जो है वो दो है, तो आप पी एक्स बट्टा जी एक्स कीजिए तो घात कितना आ जाएगा, दो, तो ऑप्शन नंबर ए आपका क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिएगा, चौदह नंबर। सारा क्वेश्चन आप लोगों के लिए है दोस्तों। अगर आप लोग सही ढंग से सारा क्वेश्चन कर लेते हैं तो आप लोगों को 90 प्लस ला, नंबर लाने से कोई दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकता है। यदि Q एक धनात्मक पूर्णांक है दोस्तों, धनात्मक मतलब समझ रहे हैं ना, माइनस वाला, तो एक धनात्मक बोलते हैं विषम संख्या को, ठीक है। तो बोला है सॉरी धनात्मक, हाँ धनात्मक संख्या होता है जो माइनस में आता है, ठीक है। बोला है तो एक धनात्मक विषम पूर्णांक का रूप क्या होगा, धनात्मक संख्या तो जानते हैं कि जो पॉजिटिव संख्या होता है वो। अब बात है यहाँ पर विषम और यहाँ पर सम, हमको बोला है कि विषम पूर्णांक का रूप होना चाहिए ना कि सम का, ठीक है। चलिए तो यहां पर दिया है छह क्यू प्लस दो, अब देखिए क्यू का मान आपको क्या लेना है, तो अपने मन से एक दो तीन इतना ही रहने दीजिए, कुछ भी ले सकते हैं, पहले छोटा वाला लीजिए। क्यू का मान अगर एक रखेंगे तो क्या निकलेगा, छह एकम छह दो आठ। बताइए आठ क्या है, सम पूर्णांक है, सम धनात्मक पूर्णांक है, धनात्मक सम पूर्णांक है, ठीक है। आठ क्या है, सम है, ठीक है, लेकिन धनात्मक है। अब यहां पर रखिए एक, तो एक रखेंगे तो छह चार दस, ये भी क्या है, सम पूर्णांक है। यहां पर एक रखते हैं तो नौ आएगा, ये क्या है, विषम पूर्णांक है। एक रखेंगे तो छह। अब बताइए हमसे बोला है कि धनात्मक विषम पूर्णांक, तो ये सम है, ये सम है, ये सम है, विषम कौन हो गया, बी। आप चाहते हैं तो क्यू का मान दो भी रख लीजिए, तीन भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बाद बाकी आप करते रहिएगा, ठीक है। चलिए अब आगे जो है वो पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखिएगा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, बहुपद three x cube minus five x square minus ग्यारह एक्स माइनस थ्री का घात है। दोस्तों घात यानी कि पावर, पावर उसको बोलते हैं घात जो चर के अधिकतम पावर हो, चर में क्या हो, अधिकतम संख्या हो, अधिकतम संख्या, ठीक है। तो अब देखिए यहां जो ये चर है ये हमारा x है। अब x का यहां भी x है, यहां भी x है, यहां x की पावर कुछ नहीं तो एक, x में दो, x में तीन। अब बताइए इसमें सबसे बड़ा पावर कौन है, तो तीन वाला है ना, तो वही हमारा क्या होता है, घात होता है। देख लीजिए इतना आसान क्वेश्चन बोर्ड पेपर में आएगा, इसी तरह से ही आएगा, ठीक है, घबराना नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं सोलह नंबर की, एकदम आपको दोस्तों समझना है, ठीक है, कहीं पर भी दिक्कत नहीं होगा, सारा क्वेश्चन कीजिए बल्ले बल्ले हो जाएगा। बोला है किसी द्विघात बहुपद के शून्यक यदि एक एवं एक है तो द्विघात बहुपद है। देखिए दोस्तों शून्यक जो x का मान होता है वही हमारा अल्फा बीटा होता है, यानी कि अल्फा का मान हमको दे दिया है, कितना दे दिया है, तो अल्फा बराबर हमको दे दिया है, अल्फा बराबर दे दिया है एक एंड बीटा बराबर भी है एक। कोई दिक्कत? ये जो शून्यक है ना यही हमारा अल्फा बीटा होता है, ये एक अल्फा है एक बीटा है, ठीक है। अगर यहां से हम अल्फा प्लस बीटा निकाले तो क्या होगा, अब ये किस लिए निकाल रहे हैं आगे समझाएंगे। अल्फा प्लस बीटा कितना हो जाएगा, तो एक प्लस एक दो, अल्फा इंटू बीटा क्या हो जाएगा, तो एक गुना एक एक। अब आप सोच रहे होंगे ये क्यों निकाले हम। देखिए द्विघात बहुपद का एक सूत्र होता है, होता है x square minus alpha plus beta into x plus alpha into beta बराबर जीरो। ये हमारा क्या होता है, द्विघात बहुपद निकालने का सूत्र होता है। अब क्या दिक्कत है, सॉल्व कर लीजिए। X square minus alpha plus beta मालूम है दो है तो दो और इधर हो जाएगा x plus alpha into beta कितना है एक बराबर जीरो। अब क्वेश्चन बन गया ना, एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स प्लस एक बराबर जीरो, फ्रेश हो गया। देख लीजिए एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स प्लस एक कहाँ है, ऑप्शन नंबर ए में। एक एक क्वेश्चन को दोस्तों समझाएंगे इस तरह से आप लोगों का सारा क्वेश्चन जो है खत्म हो जाएगा, किसी भी तरह का डाउट नहीं रहेगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, सत्रह नंबर दोस्तों, काफी इंपॉर्टेंट है, देखने के लिए तो नया क्वेश्चन लग रहा है लेकिन ये नया नहीं है, आप लोग जानते हैं इस क्वेश्चन को। निम्नलिखित में कौन यौगिक संख्या है? आप बोलिएगा कि यौगिक संख्या क्या होता है, आप लोग नहीं जानते होंगे, तो हम बता दें आप लोगों को, यौगिक संख्या उसको बोलते हैं वैसी संख्या जो एक व स्वयं के अलावा तीसरी संख्या से भी कटे, उसको हम यौगिक संख्या कहते हैं। या आप ये भी कह सकते हैं कि वैसी संख्या जिसका फैक्टर जो है गुणनखंड दो से अधिक हो। अब बताइए तेरह क्या है? तेरह एक से कटेगा, ठीक है, और तेरह से कटेगा, इसके अलावा किसी से कटेगा नहीं कटेगा, तो ये नहीं कटेगा, केवल दो संख्या से कट रहा है, तो ये हमारा यौगिक संख्या नहीं है। फिर तेईस है तो तेईस एक से कटेगा एंड तेईस स्वयं यानी स्वयं खुद से कटेगा, तो ये हमारा यौगिक संख्या नहीं है। बत्तीस की बात करें तो एक से भी कटेगा, दो से भी कटेगा, चार से भी कटेगा, आठ से भी कटेगा, और ये बत्तीस से भी कटेगा, अदर संख्या है उससे भी कटेगा। तो कहने के लिए ये मतलब इसका जो गुणनखंड है, फैक्टर है, दो से अधिक है ना, तो ये हमारा यौगिक संख्या हो गया, ठीक है। सत्रह को अगर हम भाग करते हैं तो एक और सत्रह के अलावा किसी संख्या से नहीं कटेगा, तो ये हमारा यौगिक संख्या नहीं है। हमको बोला है यौगिक संख्या ना, तो यौगिक संख्या कौन हो जाएगा? बत्तीस हो जाएगा। क्लियर है? चलिए एक एक क्वेश्चन बताएंगे, आप लोग घबराना नहीं है। निम्नलिखित में कौन सा युग्म सह अभाज्य है, को प्राइम फैक्टर है, ठीक है। सो अभाज्य संख्या किसको बोलते हैं दोस्तों? जो संख्या, जो जिस संख्या का एचसीएफ क्या हो, एचसीएफ क्या हो, एचसीएफ एक हो, वही हमारा क्या होता है, सह अभाज्य संख्या होता है। याद कर लीजिए, अगर नहीं याद किए हैं तो कॉपी में नोट करके लिख लीजिए कि सह अभाज्य संख्या दोस्तों जिसका एचसीएफ एक हो। अब चौदह और पैंतीस का एचसीएफ क्या हो जाएगा? चौदह और पैंतीस का एचसीएफ क्या हो जाएगा दोस्तों? तो ये सात से कटेगा, इसका एचसीएफ सात हो जाएगा, ठीक है। इकतीस और तिरानवे का एचसीएफ क्या हो जाएगा? इकतीस हो जाएगा, क्योंकि इकतीस से दोनों संख्या कट रहा है, ये दोनों संख्या सात से कट रहा है। अब यहां पर देखिए अठारह और पच्चीस का एचसीएफ क्या हो जाएगा? तो एक होगा। क्यों? अठारह और पच्चीस एक ऐसी संख्या है जो स्वयं और एक के अलावा किसी से नहीं कटेगा। उसी तरह से बत्तीस और बत्तीस और बासठ ये संख्या दो से भी कटेगा एंड इकतीस से भी कटेगा, ठीक है, इकतीस दूना बासठ होता है, ठीक है। तो यहां पर यह भी हमारा क्या है, सह अभाज्य संख्या नहीं है। तो सह अभाज्य संख्या कौन सा हो जाएगा? जिसका एचसीएफ एक हो, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। क्लियर है? चलिए अब उन्नीस नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अब आपके सामने है उन्नीस नंबर क्वेश्चन। बोला है यदि बहुपद थ्री एक्स स्क्वायर प्लस आठ एक्स प्लस के के एक शून्य के व्युत्क्रम एक शून्य दूसरे के व्युत्क्रम हो तो के का मान क्या होगा। दोस्तों बता दे, अगर बोला है एक शून्य जो है दूसरे का व्युत्क्रम, अगर मान लीजिए पहला शून्य अल्फा हमारा क्या है, अल्फा ही है, एंड बीटा क्या है, वन बाय अल्फा है, तो दो शून्यक हो गया, एक तो अल्फा अल्फा ही है और बीटा क्या है, एक दूसरे का व्युत्क्रम है, यानी एक बट्टा अल्फा है। व्युत्क्रम मतलब उल्टा होता है, याद रखिएगा। तो के का मान क्या होगा? तो अब अगर हम यहां से अल्फा इंटू बीटा निकाले तो क्या हो जाएगा, अल्फा इंटू बीटा, तो अल्फा इंटू बीटा होता है हमारा क्या चीज, सी बाय ए।
सी बाय ए, ठीक है। तो आप देखिए अल्फा कितना है, अल्फा इंटू बीटा कितना है, one by alpha, and C कितना है, तो सी हमारा है के, एंड ए कितना है थ्री। अब यहां से अल्फा से अल्फा कैंसिल, तो एक बराबर क्या हो गया के बट्टा थ्री, तो यहां पर क्रॉस गुना करेंगे तो के बराबर क्या निकल जाएगा थ्री। तो हो गया, के का मान हमसे पूछ रहा था तो के का मान कितना हो जाएगा थ्री। ऑप्शन नंबर ए क्या होगा, राइट आंसर होगा, ठीक है। आज का लास्ट क्वेश्चन रहेगा क्वेश्चन नंबर बीस, देख लीजिए बहुत प्यारा क्वेश्चन है। बोला है यदि एक बट्टा ए वन बट्टा ए टू बराबर बी वन बट्टा बी टू बराबर सी वन बट्टा सी टू, तब समीकरण निकाय A one X plus B one Y plus C one बराबर zero comma A two X plus B two Y plus C two बराबर जीरो, क्या होगा, इसका कितना हल होगा? अद्वितीय हल होगा, कोई हल नहीं होगा, अनंत हल होगा, इनमें से कोई नहीं होगा। तो दोस्तों हम बता दें, हम लिख ही देते हैं, आप लोग याद कर लीजिएगा। अगर अगर ए वन बट्टा ए टू बराबर नहीं है बी वन बट्टा बी टू, तीनों कंडीशन समझिएगा। अगला होता है ए वन बट्टा ए टू बराबर बी वन बट्टा बी टू बराबर सी वन बट्टा सी टू, और एक होता है हमारा ए वन बट्टा ए टू बराबर बराबर बी वन बट्टा बी टू और बराबर नहीं है सी वन बट्टा सी टू। तीन कंडीशन ही होता है इसमें, ठीक है। तो इसका जो हो जाएगा ए वन बट्टा ए टू बराबर नहीं है बी वन बट्टा बी टू, तो इसका होता है केवल एक हल, याद कर लीजिए और नोट में लिख लीजिए, केवल एक हल, ठीक है। फिर अगला है कि ए वन बट्टा ए टू अगर तीनों बराबर है तो इसका होता है अनंत हल, यानी कि अनेक हल कह लीजिए या अनंत हल कह लीजिए, ठीक है। और ये होता है ए वन बट्टा ए टू बराबर बी वन बट्टा बी टू बराबर नहीं है सी वन बट्टा सी टू, तो इसका होता है कोई हल नहीं, कोई हल नहीं। तो अब यहां से हमको देखिए क्या दिया गया है, ये वाला कंडीशन, और यहाँ ये कहां पर है, यहाँ पर है, तो क्या हो जाएगा, अनंत हल हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो इस तरह से आज हमने आपको 20 क्वेश्चन कंप्लीट करा दिया है। आपके बोर्ड एग्जाम 2023 के लिए काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप लोगों का भी सपना है कि मैथ में 90 प्लस नंबर आए, तो इस क्वेश्चन को एक बार सही ढंग से आप लोग बना लें। दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ आप लोग किस राज्य से हैं कमेंट करिएगा। तो मिलेंगे दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और बता दें कि बगल में कुछ साउंड प्रॉब्लम है जो कि यहाँ पर बजने लगा है, इसीलिए वीडियो को समाप्त करेंगे। मिलेंगे अगले वीडियो में, ठीक है दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, वंदे मातरम।